नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल comicslife में। शुरू करते हैं महाबली शेरा की एक मज़ेदार Comics, महाबली शेरा और SAMUDARI SHAITAN. महाबली शेरा और SAMUDARI SHAITAN एक्शन से भरपूर इस कहानी के लेखक हैं BIMAL CHATTERJEE और शक्तिशाली चित्रांकन किया है SURENDER SUMAN ने। सोना के जंगल के उत्तर पूर्वी छोर पर वह किला सदियों से खड़ा था। उसके भीतर एक संपूर्ण राज्य बसा था जिसका नाम पुंछाला था और जिसकी वर्तमान शासिका थी राजकुमारी कंचाना। उसके पूर्वज सदियों से उसी राज्य पर राज्य करते आए थे, लेकिन राजा शूर सागर के मरने के पश्चात उनके कोई लड़का न होने के कारण प्रथम बार वहां की शासिका बनी थी उनकी इकलौती बेटी राजकुमारी कंचाना, जो निर्विरोध अपना शासन चला रही थी। एक रात किले के निकटवर्ती समुद्री तट पर एक जहाज आकर रुका। जल्दी करो, जहाज से घोड़ों को बाहर करो और अपने अस्त्र शस्त्र संभाल लो। जहाज से असंख्य भयानक और शक्तिशाली लड़ाकू किस्म के लोग तट पर उतरने लगे। शीघ्र ही वे अपने हथियार आदि संभाल कर घोड़ों पर सवार हो एक भयानक इरादे से किले की ओर बढ़ चले। जब वे किले के कुछ निकट पहुंचे, ध्यान रहे मेरे शेरों, यदि किले पर हमारा कब्जा हो गया तो न केवल हमें दुनिया भर का ऐशो आराम मिलेगा, बल्कि पुंछाला का अनमोल और बेशुमार खजाना भी हमारे कदम चूमेगा। हमें ध्यान है सरदार, हम हर खतरे का मुकाबला करने को तैयार हैं। किले पर आपका ही राज्य चलेगा। ठीक है, अब आगे बढ़ो और किले पर आक्रमण करो, जीत हमारी ही होगी। आदेश मिलते ही उन्होंने अपने घोड़े सरपट किले की ओर दौड़ा दिए। जय भवानी, सरदार जांगुला जिंदाबाद। जब आक्रमणकारियों की खबर राजकुमारी कंचाना को मिली, जाओ सैनिकों को युद्ध के लिए तैयार होने और द्वार रक्षकों को मुकाबला करने का आदेश दो। ध्यान रहे सेनापति विकराल, दुश्मन किसी भी प्रकार किले के भीतर प्रवेश न करने पाए। इधर उन समुद्री डाकुओं ने भयानक अंदाज में किले पर आक्रमण किया और द्वार तोड़ने का प्रयास करने लगे, जबकि किले के रक्षक सैनिक उन्हें रोकने का हर संभव प्रयास कर रहे थे। शाबाश, तोड़ डालो दरवाजा और भीतर घुस जाओ, जीत हमारी ही होगी। सैनिक उन्हें ज्यादा समय तक रोक नहीं पाए। डाकू जांगुला और उसके साथी द्वार तोड़कर किले के भीतर प्रवेश करने में सफल हो गए। यह दूसरी बात थी कि राजकुमारी कंचाना के सैनिक अभी भी उनका मुकाबला करने की कोशिश कर रहे थे। काफी देर के घमासान युद्ध के पश्चात डाकू जांगुला का किले पर अधिकार हो गया। सरदार जांगुला जिंदाबाद। अब मुझे सरदार नहीं, महाराज जांगुला कहा करो। हा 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 हा। जाओ, राजकुमारी और उसके वफादार कुत्तों को पकड़कर हमारे सामने पेश करो। जो आज्ञा महाराज।
राजकुमारी और उसके बचे खुचे सभी वफादार सैनिकों को कैद कर डाकू जांगुला के सामने लाया गया। हा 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 हा, शायद तुम मुझे नहीं जानती होगी राजकुमारी, मेरा नाम जांगुला है, समुद्र का बेताज बादशाह। बहुत समय से मेरी नज़र तुम्हारे किले और राज्य पर थी। खैर, आज मेरा वर्षों का सपना पूरा हो ही गया। अब यहाँ के राजा हम हैं, लेकिन हम तुम्हारा अधिकार तुमसे छीनना नहीं चाहते। तुम चाहो तो हमसे विवाह करके हमारी रानी बनकर यहाँ फिर से शासन कर सकती हो। तुम कमीनी डाकू, मैं तुम पर थूकती हूँ। बेवकूफ़ लड़की, तेरी इतनी हिम्मत, हम चाहें तो अभी तेरी जुबान काटकर तुझे इस गुस्ताखी की सजा दे सकते हैं, लेकिन नहीं, हम तुझे एक बार अच्छी तरह सोचने विचारने का पूरा मौका देंगे। बाकुंडा, ले जाओ इसे और कारागार में डाल दो। दो दिन बाद हम इसका आखिरी फैसला सुनेंगे। और महाराज, इन बेबस चूहों के लिए क्या आज्ञा है? इन सबको मौत के घाट उतार दो और यहाँ की प्रजा को चेतावनी दे दो कि यदि किसी ने हमारी आज्ञा मानने से इनकार किया अथवा हमारे विरुद्ध आवाज़ उठाने की कोशिश की तो उसका भी यही अंजाम होगा। राजकुमारी को बंदी गृह में डाल दिया गया। सुनो पुंछाला वासियों, जिसने भी महाराज जांगुला के विरुद्ध आवाज़ उठाने अथवा उनकी आज्ञा न मानने की मूर्खता की, उसको भी इसी तरह मौत के घाट उतार दिया जाएगा। और फिर एक एक करके रानी के सभी वफादार सैनिकों को सरेआम लोगों के सामने मौत के घाट उतार दिया गया। वाह! शासन कार्य संभालने के बाद जांगुला अपने कुछ विशिष्ट साथियों के साथ पहली बार पुंछाला के विशाल खजाने में पहुंचा। यह अनमोल और बेशुमार दौलत भवानी देवी ने हमारी जीत पर हमें भेंट की है। इस खजाने को सभी साथियों में बराबर बांट दो। अब हमें शायद ही लूटपाट करने की जरूरत पड़े। जो आज्ञा महाराज। आहा, वाह! उसी रात जीत की खुशी में जब जश्न मनाया जा रहा था। सरदार, सरदार, गजब हो गया। क्या हुआ गोटू, तुम इतने घबराए हुए क्यों हो? सरदार, कुछ लोगों ने किले से निकल भागने की कोशिश की थी। बाकियों को तो हमने मार गिराया, लेकिन उनमें से एक किसी तरह निकल भागने में सफल हो गया। क्या कहा? निकल भागने में सफल हो गया? और तुम मूर्ख, बजाय उसका पीछा कर उसे मार डालने के मुझे यह खबर देने आए हो? म- मैं खामोश कुत्ते, तुरंत कुछ आदमियों को लेकर उसका पीछा करो और उसे हर कीमत पर मार डालो, वरना तुम्हारी खैर नहीं। मैं कभी यह पसंद नहीं करूंगा कि किसी को भी इस किले और यहाँ की स्थिति के बारे में पता चले। जी, जी। शीघ्र ही भगोड़े पुंछाला वासी को ढूंढा जाने लगा। किसी और दिशा से निकल भागने का प्रश्न ही नहीं उठता। वह भगोड़ा जरूर जंगल की ओर ही गया होगा, उसी ओर चलो। शीघ्र ही वह रहा। तीर छोड़ो और मार गिराओ जल्दी, वरना वह जंगल में घुस जाएगा।
एक तीर सही निशाने पर लगा। आह! परंतु घायल होने के बावजूद वह घने जंगलों में प्रविष्ट हो उनकी नज़रों से ओझल हो गया। बच निकला साला, कमबख्तो, जल्दी से जंगल में प्रविष्ट हो जाओ और उसे तलाश करो। यदि वह ज़िंदा या मुर्दा नहीं मिला तो सरदार हमें ज़िंदा ज़मीन में गड़वा देगा। वे जंगल सोना के ही घने जंगल थे और सोना के इन्हीं घने जंगलों के बीच एक नदी में जंगल का बेताज बादशाह महाबली शेरा अपने मित्र चिंपी के साथ स्नान का आनंद ले रहा था। बस बहुत नहा लिए चिंपी, अब बाहर निकलो वरना बीमार पड़ जाओगे। फिर नदी से निकलकर शेरा चिंपी के साथ अभी कुछ ही कदम आगे बढ़ा होगा कि उसके कानों में किसी के कराहने की आवाज़ पड़ी। आह, ओह, लगता है उस तरफ़ कोई व्यक्ति घायल पड़ा है। आओ चिंपी, देखते हैं। फिर उसी दिशा में आगे बढ़ने पर शेरा को वास्तव में एक घायल व्यक्ति धरती पर पड़ा दिखाई दिया। वह रहा, उसकी पीठ में शायद तीर धंसा है। तुम कौन हो भाई और तुम्हारी यह दशा किसने की है? म- मैं पुंछालावासी हकारू हूँ। डाकू जांगुला ने हमारे किले पर आक्रमण कर हमारे राज्य पर अधिकार कर लिया है और हमारी राजकुमारी कंचाना को जेल में डाल दिया है। मैं महाबली शेरा के पास मदद के लिए जा रहा था। बेशक हमने उसे नहीं देखा, लेकिन उसकी महानता के बारे में काफ़ी कुछ सुन रखा है। लेकिन लगता है अब मैं उस तक नहीं पहुँच पाऊँगा। आह, ऐसा मत कहो, तुम इस समय महाबली शेरा से ही बात कर रहे हो। मुझे बताओ, यह डाकू जांगुला कौन है और तुम्हारा देश पुंछाला कहाँ है? मैं तुम्हारी राजकुमारी की हर संभव मदद करने की कोशिश करूँगा। आहा, महाबली! शेरा का नाम सुन उस घायल का चेहरा पल भर के लिए खिल उठा। देवता का शुक्र है कि तुम मुझे मिल गए महाबली। अब मैं तुम्हें सब कुछ बताकर आराम से मर सकूँगा। बहादुर इंसान बुज़दिलों जैसी बातें नहीं करते। मित्र हकारू, मुझे केवल अपने देश और जांगुला के बारे में बताओ, बाकी मुझ पर छोड़ दो। धन्यवाद महाबली, तुम वास्तव में महान हो। आह, पानी! शेरा ने तुरंत चिंपी को भेजकर निकटवर्ती नदी से पानी मंगवाया। फिर घायल हकारू को पिलाने के बाद बोला, हाँ, अब बताओ सारी कहानी। हमारा देश पुंछाला एक किले में बसा है और वह किला। तभी कहीं से एक तीर सनसनाता हुआ आया और घायल के सीने के आर पार हो गया। अरे चिंपी, तुम इसे देखना, मैं आक्रमणकारी को देखता हूँ। और दूसरे ही क्षण बिना एक पल नष्ट किए शेरा उछलकर खड़ा हुआ और तेज़ी से उस ओर दौड़ा जिधर से तीर आया था। शीघ्र ही उसे दो घुड़सवार एक तरफ़ दौड़ते दिखाई दिए। हम्म, तो इन शैतानों ने मारा है उसे, अभी मजा चखाता हूँ इन्हें। अगले ही पल उसने उछलकर एक पेड़ की लोचदार टहनी पकड़ी और फिर एक पेड़ से दूसरे पेड़ पर कूदता, गले से भयानक आवाज़ें निकालता हुआ उनका पीछा करने लगा। शीघ्र ही शेरा ने उन्हें पा लिया और उन दोनों की अच्छी तरह पिटाई करने के पश्चात शेरा एक को थाम गुर्रा उठा। बताओ, कौन हो तुम लोग और पुंछाला वासी को तुमने क्यों मारा, वरना तुम्हारी बोटी बोटी चील कौवों को खिला दूंगा। न, नहीं, ठहरो, मैं बताता हूँ। दूसरे व्यक्ति ने शेरा को अपने से असावधान पा मयान से तलवार निकाली और दबे पांव उसकी ओर बढ़ा। सुअर के बच्चे, अभी तुझे भी पुंछालावासी के पास पहुंचाता हूँ। परंतु शेरा जरा भी असावधान नहीं था। जैसे ही उसने वार करना चाहा, शेरा ने बिजली की सी फुर्ती के साथ सामने वाले व्यक्ति के मयान से तलवार खींच ली। फिर गजब की फुर्ती के साथ उसने पलटकर उसके वार को तलवार पर रोका और दूसरे ही क्षण वे दोनों उसके सामने विवश खड़े थे। हाँ, अब बताओ बच्चों, पूरी कहानी क्या है? मारो मत, मैं सब कुछ बताने को तैयार हूँ। तो जल्दी बताओ। और मौत के भय से उसने सारी कहानी कह सुनाई। हम्म, तो यह बात है। अच्छा, यह बताओ, पुंछाला का किला कहाँ और किस दिशा में है? जंगल पार दक्षिणी दिशा में। उस डाकू ने, जो गोटू ही था, जानबूझकर झूठ बोला। तभी चिंपी वहां आ पहुंचा। अरे चिंपी, तुम यहाँ क्यों आ गए? उस व्यक्ति का क्या हाल है? ओह, मर गया वह। खैर, अपना काम वह पूरा कर गया। इन दुष्टों से अब मैं ही निपटूंगा। तुम कबीले वापस लौट जाओ चिंपी, और सरदार कराटो को बता देना कि मैं कुछ दिन तक कबीले वापस नहीं लौटूंगा। चिंपी ने इस तरह सिर हिलाकर मुंह से आवाज निकाली, मानो वह शेरा की बात समझ गया हो। साथ ही वह वहां से एक तरफ चल पड़ा। चिंपी के जाने के बाद, हाँ अब बोलो, तुम्हारा क्या विचार है? तुम मुझे किले तक पहुंचाते हो या मैं तुम्हें ऊपर पहुंचाऊं? ठहरो ठहरो, हम तैयार हैं। शाबाश, चलो एक घोड़े पर तुम दोनों सवार हो जाओ, दूसरे पर मैं तुम्हारे साथ चलूंगा। लेकिन ध्यान रहे, भागने अथवा कोई गलत हरकत करने की कोशिश न करना, वरना तुम दोनों की मौत पर मुझे जरा भी दुख नहीं होगा, समझे? हाँ हाँ। फिर गोटू और उसका साथी एक घोड़े पर सवार हो गए और शेरा दूसरे घोड़े पर। फिर वे दक्षिणी दिशा की ओर चल पड़े। शेरा ने गोटू के घोड़े की रास एक रस्सी से बांधकर अपने हाथ में ले ली थी, ताकि वे भागने की कोशिश न कर सकें।
तो यह थी अब तक की कहानी। आगे की कहानी जानने के लिए बने रहें मेरे साथ। और हाँ, मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।
धन्यवाद।